तो चलिए देखते हैं 2024 एडवांस में आया हुआ एक शानदार सा पॉलिनोमियल क्वाड्रेटिक इक्वेशंस पर आया हुआ सवाल। देखते हैं सवाल क्या कह रहा है और जरा ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। आपको एक फंक्शन दिखा, फंक्शन मिला है 4 डिग्री का, जिसके अंदर ए, बी और सी आपके लिए नोन नहीं है। ये एक पॉलिनोमियल है विद रियल कोएफिशिएंट्स और जो भी कोएफिशिएंट्स हैं वो रियल हैं, सच that एक बात आपको दी गई है कि फंक्शन की वैल्यू 1 पर माइनस नाइन होगी। Suppose that iota root three is a root of the equation this. If alpha 1, alpha 2, alpha 3, alpha 4 are, are all the roots of the equation fx is equal to 0. इस इक्वेशन जो 4 डिग्री की है इसके 4 रूट होंगे और चारों root alpha 1, alpha 2, alpha 3, alpha 4 होंगे। तो आपको उनके रूट्स के मॉडुलस के स्क्वायर्स का सम बताना क्या होगा। बेहद सिंपल सवाल है, आप जरा मेरी बात सुनिए। आपको एक इक्वेशन दी गई है four x cube plus three a x square plus two b x is equal to zero. अब आप इसमें से एक्स कॉमन निकालेगा तो ये बनेगा four x square plus three a x plus two b. अब एक रूट तो जीरो हो रहा है, ध्यान से सुनिएगा हर बात को, एक रूट तो जीरो हो रहा है, बचे दो रूट। अब उसने कहा है कि एक रूट आयोटा रूट थ्री होगा। भाई साहब इमेजिनरी रूट की ये तारीफ होती है कि अगर एक रूट आयोटा रूट थ्री होगा, एक रूट आयोटा रूट थ्री होगा तो दूसरा उसका कॉन्जुगेट माइनस का आयोटा रूट थ्री होगा। ये बात आपको पता है कि अगर एक आयोटा रूट थ्री तो एक माइनस का आयोटा रूट थ्री, तो इसके दो रूट दोनों पता लग गए, इसका एक जीरो पता लग गया, तो इसके बारे में तो सब पता लग गया। अब अगर सब पता लग गया तो आप यहां से जल्दी से ए, बी और सी को चुरा लो। देखो सम ऑफ रूट्स कितना हो जाएगा इक्वेशन में, देखो माइनस एक्स का कोएफिशिएंट बाय फोर, और यहां से सम ऑफ रूट्स कितना हो जाएगा जीरो जीरो, तो यहां से ए की वैल्यू कितनी आ रही है जीरो, ए हमें पता लग गया जीरो होगा, यानी कि ये तो होगा ही नहीं, सुनते रहना। उसके बाद प्रोडक्ट ऑफ रूट्स कितना आ रहा है, ध्यान से सुनना, थ्री माइनस और iota into iota iota square, फिर माइनस वन तो प्लस का थ्री आ रहा है, ये प्रोडक्ट आ रहा है, और ऊपर से प्रोडक्ट कितना आ रहा है टू बी बाई फोर, तो बी की वैल्यू कितनी आ रही है सिक्स। ए पता लग गया, बी पता लग गया, बस सी और पता लग जाए। पहले ए और बी को उठा के रख दो उस फंक्शन में, तो उस फंक्शन के अंदर एक्स की पावर फोर प्लस ए तो है ही नहीं, जीरो आ गया, बी कितना है six, six x square plus c. अच्छा एक डेटा और दिया गया है कि फंक्शन की वैल्यू वन पर माइनस नाइन है, फंक्शन के अंदर अगर वन डालोगे तो ये आएगा one plus six plus c, और ये माइनस नाइन है तो सेवन प्लस सी माइनस का नाइन है, तो c की वैल्यू आ जाएगी माइनस का सिक्सटीन, उठा के वापस से डालिएगा तो ये बनेगा x की power four plus six x square minus का sixteen is equal to zero. अब इसके चार रूट आएंगे और चारों रूट आपको समझ में आ जाएंगे, आपके सामने निकल आएंगे। भाई आप एक काम कर सकते हो ना, इस वाले सिक्स को मिडिल टर्म स्प्लिट करके आप लिख सकते हो ना कितना, एट और माइनस टू, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एट। ये छोटी छोटी टेक्निक्स आप अपना सकते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस टू। तो यहां से एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू आ रही है, एक तो आ रही है टू और एक्स, एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ रही है माइनस का एट, तो एक्स यहां से आ जाएगा plus minus of root two और ये आ जाएगा यहां से plus minus of root two, two root two iota. कितना आ जाएगा भाई, नेगेटिव के ऊपर रूट आया ना तो आयोटा आ जाएगा, और कितना आ जाएगा प्लस माइनस आएगा इवन डिग्री की वजह से, और टू रूट टू आ जाएगा। अब ये दो रूट ये हैं, दो रूट ये हैं, तो टोटल चार रूट हैं, alpha one, alpha two, alpha three, alpha four, चार रूट्स हैं। तो एक रूट टू का मॉडुलस रूट टू का स्क्वायर टू, तो एक तो टू आएगा, माइनस रूट टू का मॉडुलस रूट टू का स्क्वायर टू, फिर प्लस का टू आएगा, टू रूट टू आयोटा। देखिए आयोटा तो इसलिए लगा होता ना कि वो इमेजिनरी एक्सिस पर है, लेकिन दूरी तो आप टू रूट टू ही चलोगे ना, तो उसका modulus two root two, iota का मॉडुलस तो टू रूट टू ही होगा ना, तो मॉडुलस तो टू रूट टू का, उसका होल स्क्वायर होगा तो कितना हो जाएगा, टू रूट टू का स्क्वायर एट आ जाएगा। अब चाहे वो प्लस का हो या माइनस का हो तो दोनों बार एट आएगा, तो प्लस एट प्लस एट, तो eight plus eight sixteen plus two plus two twenty, बीस आपका आंसर आ जाएगा। तो इसकी वैल्यू किसके बराबर थी, तो इसकी वैल्यू बीस के बराबर थी। तो उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन भी आपको जो है वो समझ में आया होगा और आप इस क्वेश्चन को एक बार खुद से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और उसे करेंगे और मुझे बताएंगे कि क्या आप सॉल्व कर पाए। Thank you.